हेलो बच्चों, कैसे आप सुन लो। इस वीडियो में बात करेंगे CMA Foundation के बारे में। जैसे कि आपको पता है, सीएमए इंस्टीट्यूट ने नया सिलेबस इंट्रोड्यूस कर दिया है, 2022 का नया सिलेबस इंट्रोड्यूस कर दिया है। अब जो बच्चे सीएमए करना चाहते हैं, ठीक है, जो बच्चे सीएमए करना चाहते हैं और जो बच्चे 1 अगस्त 2022 या उसके बाद रजिस्टर करवाएंगे सीएमए Foundation के लिए, जो बच्चे रजिस्टर करवाएंगे 1 अगस्त 2022 या उसके बाद, तो वो न्यू सिलेबस के लिए इंट्रोड्यूस्ड होंगे। ठीक है जी, नंबर एक। नंबर दो, अब जो आपके एग्ज़ाम होंगे उसमें क्या सिलेबस होने वाला है, इस वीडियो में हम कंप्लीट डिटेल बात करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, हमारे Channel पे KCC tutorials के Channel पे आपको सीएमए की बहुत ही अच्छी डिटेल कंटेंट मिलता रहता है, तो इसलिए हमारे Channel को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा, जिससे क्या है जब भी हम आपके लिए यूज़फुल इन्फॉर्मेशन लेकर आएँ तो आपको उसका फ़ायदा उठाएं। और जो हमारी जो क्लासेस हैं उसके लिए हम जो मैराथन्स वगैरह लेकर आते रहते हैं उसका आप फ़ायदा उठा सकें। ठीक है बच्चों, तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे। ठीक है जी, ये तो बात हो गई कि रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं कब से, और जो बच्चे एलिजिबल हैं रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए कब हैं, क्लास 10 के बाद कभी भी करवा सकते हैं। और एग्जाम में आप कब बैठ सकते हो, जब आप क्लास 12 पास कर जाओगे। ठीक है, क्लास 12 पास करने के बाद, ठीक है जी, आप किसी भी समय रजिस्ट्रेशन एग्जाम में बैठ सकते हैं। रजिस्ट्रेशन आप 10वीं के बाद कभी भी करवा सकते हैं। एग्जाम में, एग्जाम में कब बैठोगे, क्लास 12 पास होने के बाद। ठीक है बच्चों, तो अब CMA Foundation में आपका सिलेबस क्या होने वाला है। CMA Foundation में आपके चार सब्जेक्ट होने वाले हैं। पहले सब्जेक्ट का नाम क्या है, fundamental of business laws and business communication. ये आपका CMA Foundation का पहला सब्जेक्ट रहने वाला है। अब पहले सब्जेक्ट में बच्चों देखिएगा क्लियरली, बिजनेस लॉ आपका कितने नंबर का है, 80 मार्क्स का रहने वाला है। इसमें इंट्रोडक्शन 10 नंबर का, कॉन्ट्रैक्ट 30 मार्क्स का, सेल ऑफ गुड्स 20 का, नेगोशिएबल 20 का और बिजनेस कम्युनिकेशन 20 का। मैं आपको क्लियरली बोलूँगा, आप जो बिजनेस लॉ वाला कौन जो सिलेबस है बहुत अच्छे से पढ़िएगा, क्योंकि ये इंटरमीडिएट में भी आपको काम आने वाला है। ठीक है जी, तो चलिए अब इसकी डिटेल पढ़ते हैं। जो इंट्रोडक्शन है 10 नंबर का, उसमें क्या क्या है। इसमें आपको सोर्सेज ऑफ लॉ पढ़ने को मिलेगा, बहुत अच्छा चैप्टर है जी। लेजिस्लेटिव प्रोसेस क्या होते हैं, लीगल मेथड्स और कोर्ट सिस्टम क्या है हिंदुस्तान का, इंडिया का, प्राइमरी एंड सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन पढ़ने को मिलेगा। ठीक है जी, उसके बाद आपको इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में आपको ये सारे चैप्टर पढ़ने को मिलेंगे। मतलब क्या है, यहाँ पर स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। ठीक है जी, बेसिक कॉन्ट्रैक्ट्स तक आ जाएंगे, स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट आपको इंटरमीडिएट में जाके पढ़ने हैं। ठीक है जी, वो असेंशियल एलिमेंट से लेकर ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट तक आपको पढ़ना है। ठीक है, उसके बाद sales of goods act, sales of goods act में ये definition, ownership, conditions, condition and warranty, performance, right of unpaid seller, और उसके बाद नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में ये कॉन्सेप्ट। और बिजनेस कम्युनिकेशन में क्या है, introduction to business communication, feature effective. ठीक है जी, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही इंटरेस्टिंग।
चैप्टर्स हैं, बैरियर्स टू कम्युनिकेशन है ना, legal aspect of business communication, use of graphics and reference in the business communication. ठीक है जी, ये हमारा बहुत ही आसान पहला पेपर था business communication plus business laws का। ठीक है, बिजनेस कम्युनिकेशन ट्वेंटी मार्क्स का और लॉज कितने के नंबर के हैं, अस्सी नंबर के। ठीक है जी, चलिए नंबर दो, fundamental of financial accounting and cost accounting. जैसे पहले फाइनेंशियल अकाउंटिंग होती थी अस्सी की, अब वो सत्तर की कर दी है, कोस्ट बीस से तीस की कर दी गई है। ठीक है जी, तो अकाउंटिंग फंडामेंटल में क्या क्या होने वाला है, ये आपको बेसिक जो प्लस वन लेवल की जो बहुत ही सिंपल चैप्टर हम लोग करते थे वो अकाउंटिंग के बेसिक्स हो गए, प्रिंसिपल्स, कॉन्सेप्ट, कन्वेंशंस हो गई, कैपिटल एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स हो गए। ठीक है जी, अकाउंटिंग साइकिल मतलब जो journal, ledger, trial, cash book, subsidiary book, ये सब कुछ आ गया। ठीक है जी, ये आ गई। उसके बाद ये आपका एडजस्टमेंट एंट्रीज आ गई, plus rectification of error, most important chapter foundation का, और डेप्रिसिएशन आ गया जी, और फाइनल अकाउंट में treatment of bad debts and provision for bad debts आ गया जी। उसके बाद special accounting for special transaction, most important, ये फाउंडेशन में भी बहुत अच्छे से करना, क्योंकि ये सारे chapter consignment, joint venture, bill of exchange, ये आपको इंटरमीडिएट में भी पढ़ने को मिलेंगे, इसलिए बहुत अच्छे से पढ़िएगा याद से। ठीक है जी, उसके बाद फाइनल अकाउंट ये भी बहुत अच्छे से पढ़िएगा, एनपीओ ये भी बहुत अच्छे से पढ़िएगा, क्योंकि ये सारे चैप्टर आपको इंटरमीडिएट में भी बहुत ज़बरदस्त तरीके से पढ़ने हैं। ठीक है जी, उसके बाद आती है कोस्ट। कोस्ट भी अच्छे तरीके से पढ़िएगा जितना भी है हमारे पास, क्योंकि कोस्ट भी सारी के सारी जितनी भी आप थ्योरेटिकल यहाँ पर पढ़ने को मिलेगी आपको। ठीक है जी, क्योंकि जो आगे अच्छे बहुत अच्छे लेवल की आपको दो सौ नंबर की कोस्ट है, इसलिए यहाँ पर आपको बेसिक्स ही होंगी कोस्ट की। ये हमारा दूसरा पेपर हो गया जी। ठीक है जी, फंड अकाउंटिंग और कोस्टिंग। ठीक है जी, उसके बाद आते हैं जी बिजनेस मैथमेटिक्स और स्टेटिस्टिक्स, दोनों फिफ्टी फिफ्टी मार्क्स के हैं। ठीक है जी, सॉरी अब मैथमेटिक्स फोर्टी का हो गया और स्टेटिस्टिक्स सिक्सटी नंबर की हो गई। ठीक है जी, इसमें क्या क्या है, अर्थमेटिक आ गया जी पंद्रह का, एल्जेब्रा ट्वेंटी का, कैलकुलस पाँच का, और इस तरीके से स्टैट सिक्सटी मार्क्स की। इसमें मैथ में कौन कौन से चैप्टर हैं जो बच्चों को बहुत डर लगता है, ratio, variation, proportion, time value of money में सिर्फ जैसे पहले सिंपल और कंपाउंड इंटरेस्ट था, अभी भी वही है, और एपी जीपी आ गया। ठीक है जी, टाइम एंड डिस्टेंस। एल्जेब्रा में क्या क्या आ गया, set theory, indices, log, permutation, combination और इक्वेशन चैप्टर आ गया। और कैलकुलस में क्या हो गया, revenue and cost function, optimization techniques आ गई। ठीक है जी, और स्टैटिस्टिक्स में पहला इंट्रोडक्शन वाला, फिर central tendency, dispersion, correlation, regression, probability और इंडेक्स और टाइम सीरीज। ठीक है जी, ये सारे चैप्टर आपके हो गए इसमें CMA Foundation का पेपर नंबर जो थ्री था। और last paper economics and business management आ गया जी। ठीक है जी, और इकोनॉमिक्स सत्तर नंबर की, मैनेजमेंट जो है वो बहुत कम कर दी गई है, अच्छी बात है। ठीक है जी, तीस नंबर की, क्योंकि लेवल नहीं है इस चीज़ का। इकोनॉमिक्स, फंडामेंटल ऑफ इकोनॉमिक्स, ठीक है जी, पहला बेसिक कॉन्सेप्ट आ गया पहला चैप्टर, फिर मार्केट आ गया जी। ठीक है जी, और उसके बाद मनी एंड बैंकिंग आ गया, देन इकोनॉमिक एंड बिजनेस एनवायरनमेंट आ गया, ठीक है। और मैनेजमेंट में फंडामेंटल ऑफ मैनेजमेंट, ठीक है जी, ये आपका फंडामेंटल मैनेजमेंट में इंट्रोडक्शन, ठीक है जी, थ्योरी अपना agency theory of management, planning आ गया, कम्युनिकेशन आ गया, organisation structure, leadership, decision making. ये कंप्लीट हमारा CMA Foundation का सिलेबस आ गया। CMA Foundation में आप मान के चलिए चार सब्जेक्ट हैं हमारे, सौ सौ नंबर के चार, चार सौ नंबर के, forty percent, forty percent minimum होता है हर सब्जेक्ट में, फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट चाहिए होता है पूरे CMA Foundation लेवल का पास करने के लिए, ठीक है बच्चों। तो ये हमारे CMA Foundation की कंप्लीट डिटेल थी, ठीक है जी। एलिजिबिलिटी से लेकर CMA का सिलेबस कितना है, पासिंग क्राइटेरिया क्या है, ठीक है बच्चों। और न्यू सिलेबस के लिए जो हमारा 2022 में, और स्पेशली ये किसके लिए एलिजिबल है, एप्लीकेबल है जून 2023 और उसके बाद वाले बच्चों के लिए, ठीक है बच्चों। अभी तक हमारे Channel पे वीडियो पे बने हुए तो वीडियो को लाइक जरूर करते जाइएगा और Channel को Subscribe करना और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। और CMA Foundation की आप क्लासेस बाय करना चाहते हो तो बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस पे high quality video lectures available हैं हमारे KCC tutorials में, ठीक है बच्चों। उसके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है और नंबर भी दिया गया है, डायरेक्टली आप बाय करना चाहते हैं तो डायरेक्टली बाय कर सकते हैं लिंक के थ्रू। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, थैंक यू, गुड बाय।